चलिए दोस्तों यार मैं आपको एक सच्चाई बताता हूँ। देखिए आपको पता नहीं होगा, लेकिन एक डिलीवरी बॉय की ज़िंदगी में, एक डिलीवरी बॉय की लाइफ में सबसे बड़ा दुख कब आता है, सबसे बड़ी परेशानी कब आती है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक डिलीवरी बॉय परेशान तब होता है जब उसको गाइस यार ऑर्डर नहीं आता है, उसके आईडी पर ऑर्डर उसको रिसीव नहीं होता या फिर बहुत ही कम ऑर्डर उसको जो है कि आता है। क्योंकि दोस्तों यार आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, आप अगर किसी डिलीवरी कंपनी में काम करते हो तो आप पैसे कब कमाओगे, जब आपको ऑर्डर रिसीव होगा। जितना ज़्यादा आप ऑर्डर कंप्लीट करोगे उतना ज़्यादा ही आप पैसे कमाओगे। अगर आपके साथ में भी कुछ ऐसा सीन बना हुआ है, आपको बहुत ही ज़्यादा कम ऑर्डर आते हैं या फिर आपको जो है कि बहुत ही ना के बराबर ऑर्डर आते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को शुरू से लेकर के आप लास्ट तक जरूर से देख लीजिएगा। मैं आपको इस वीडियो में दो सेटिंग बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ दो सेटिंग बताऊंगा। अगर आप इन दो सेटिंग को कर लेते हो तो भैया आपको इतने ज़्यादा ऑर्डर आएंगे, इतने ज़्यादा ऑर्डर आएंगे कि आप संभाल नहीं पाओगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा ऑर्डर करूं, कौन सा ऑर्डर छोड़ूं। और मैं आपसे सीरियसली बता रहा हूं, आपके जो दोस्त हैं, आपके जो साथ के डिलीवरी पार्टनर्स हैं, वो आपसे जलने लगेंगे कि भाई इस बंदे को इतना ऑर्डर क्यों आ रहा है, इस बंदे ने ऐसा क्या दिमाग लगाया कि इसको इतना ज़्यादा ऑर्डर आ रहा है। देखिए अगर आप zomato डिलीवरी कंपनी में जॉब करते हैं तो हो सकता है आपकी आईडी दो तरीके की हो सकती है। देखो एक जो है कि zomato गिग वाला जो अपडेट आया आपने सुना होगा, तो हो सकता है कि आपकी आईडी नॉर्मल वाली हो, हो सकता है आपकी आईडी गिग में कन्वर्ट हो गई हो। तो भैया अगर आपकी नॉर्मल वाली, नॉर्मल वाली आईडी है, अभी आपकी आईडी गिग में कन्वर्ट नहीं हुई है, तब भी हो सकता है कि आपको बहुत ही ज़्यादा कम ऑर्डर आ रहे होंगे। और अगर आपकी आईडी गिग में कन्वर्ट हो गई तो भैया पूरा सत्यानाश हो चुका है, क्योंकि जिनकी आईडी गिग में कन्वर्ट हो गई है उनको ऑर्डर के नाम पर ठेंगा मिल रहा है, ऑर्डर तो उनको आ ही नहीं, आ ही नहीं रहा है, बेचारे दो दो तीन तीन घंटे खड़े हुए हैं, ऑर्डर ही उनको नहीं रिसीव हो रहा है। दोनों ही कंडीशन के लोग, कोई भी आपकी आईडी हो भैया इस वीडियो को देख लो, सिर्फ दो सेटिंग बताऊंगा ना, मैं आपको बोल रहा हूँ फिकर नॉट, अभी मैं जिंदा हूँ, ठीक है। दो सेटिंग बताऊंगा, दो सेटिंग कर लो भैया, इतने ऑर्डर आएंगे कि संभाल नहीं पाओगे। मैं, मैं जो बोल रहा हूँ ना, मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, 8000 सब्सक्राइबर के बहुत ही ज़्यादा हम करीब हैं। नीचे देखो लाल कलर का बटन होगा, उसे दबाओ, बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। एक काम और कर दो, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में आप शेयर जरूर से कर दीजिएगा। एक जानकारी मैं आपको और बता दूं, वीडियो बहुत ही छोटा होगा, मैं ट्राई करूंगा 8 से 9 मिनट का वीडियो, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा पूरा वीडियो देख लो, क्योंकि यार जियो कंपनी वाले सिर्फ और सिर्फ डेढ़ जीबी डेटा देते हैं और अगर ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाता है तो फिर अपलोड करने में प्रॉब्लम हो जाती है, तो वीडियो छोटा होगा, पूरा वीडियो देख लो। देखिए मैं आपको सेटिंग बताऊं उससे पहले मैं दो बातें बताना चाहता हूं, जो कि दो बातें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन दो बातों को एक डिलीवरी बॉय हमेशा जो है कि अनदेखा कर देता है, और ये दो बातें जाने बिना सेटिंग भी आपके किसी काम की भी नहीं है, इसलिए आप इन दो बातों को सुन लो और आपको बहुत ही ज़्यादा आप शौक लगेगा कि हाँ ये गलती आप अभी तक कर रहे थे। सबसे पहली बात क्या है, देखिए देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको एक दिन जो है कि 2 से 3 घंटे निकाल करके थोड़ा सा रिसर्च करना होगा। रिसर्च क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने एरिया के सभी रेस्टोरेंट, जितने भी रेस्टोरेंट है आपके एरिया में 10 से 15 20 जितने भी रेस्टोरेंट है, सारे रेस्टोरेंट को आपको अच्छे तरीके से जानकारी प्राप्त करनी है। क्या प्राप्त करनी आपको देखना है कि भैया कौन सा ऐसा रेस्टोरेंट है जो फेमस है। सबसे पहले तो आपको देखना है कौन सा रेस्टोरेंट फेमस है। उसके बाद में आपको देखना है कि कौन से रेस्टोरेंट में किस टाइम में कौन सा फूड बनता है। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताऊं तो सुबह मान लो कि 8 से 9 बजे के बीच बंदा नाश्ता ही ऑर्डर करेगा, कोई भी व्यक्ति हो नाश्ता करना चाहेगा, तो आपको देखना है कि नाश्ते के लिए कौन से रेस्टोरेंट फेमस है जो कि सिर्फ और सिर्फ नाश्ता ही बनाते हैं, या फिर जो है कि नाश्ते के लिए वो रेस्टोरेंट फेमस है उनसे जो है कि कस्टमर नाश्ता के लिए बहुत ही ज़्यादा ऑर्डर करते हैं। दूसरा आपको देख लेना है कि कौन से ऐसे रेस्टोरेंट है जो कि डिनर, सॉरी डिनर नहीं, लंच अच्छा बनाते हैं, फूड मतलब दोपहर का जो खाना होता है, क्योंकि कुछ ऐसे रेस्टोरेंट होते हैं जहां से कस्टमर्स दोपहर के खाने को बहुत ही ज़्यादा ऑर्डर करते हैं, क्योंकि वो कस्टमर, वो जो रेस्टोरेंट होते हैं वो जो है कि बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं। आपको ये जानकारी प्राप्त कर लेनी। तीसरा आपको देख, देख लेना है कि कौन से ऐसे रेस्टोरेंट है जो डिनर बहुत ही अच्छा बनाते हैं, रात का खाना बहुत ही अच्छा खासा जो है कि, या फिर वो लोग सिर्फ रात का ही खाना बनाते हैं, कस्टमर उन रेस्टोरेंट से रात का ही खाना ज़्यादा ऑर्डर करते हैं। तो आपको सबसे पहले ये जानकारी जो है कि अर्जित कर लेनी। अब आपको पता चल गया है कि आपके एरिया में कौन-कौन से ऐसे रेस्टोरेंट हैं जो कि नाश्ता अच्छा बनाते हैं या फिर कस्टमर उन रेस्टोरेंट से नाश्ता अच्छा ऑर्डर करते हैं या ज़्यादा ऑर्डर करते हैं, लंच कहाँ से ज़्यादा ऑर्डर करते हैं, डिनर कहाँ से ज़्यादा ऑर्डर करते हैं। ये जान-, जानकारी आपके पास में हो चुकी है। आपको अब अगले दिन से यही ट्रिक अप्लाई करनी है। मेरी बात को थोड़ा सा गौर से सुनिएगा। आपको करना क्या है कि आपको सुबह वाला जो टाइम होता है उस टाइम में आपको अपनी आईडी उन्हीं रेस्टोरेंट के सामने खड़े होकर के लॉगिन करनी है। मेरी बात को थोड़ा सा आप ध्यान से समझने का कोशिश करिएगा। मान लो दोस्तों यार सुबह नाश्ते का टाइम है तो आपको पता है कि कौन से ऐसे रेस्टोरेंट है जो कि स्पेशल नाश्ता बनाते हैं या फिर कस्टमर उन रेस्टोरेंट से नाश्ता ही ऑर्डर करते हैं। तो आपको क्या करना है, अपनी आईडी को उन्हीं रेस्टोरेंट के सामने जो है कि खड़े होकर के लॉगिन करना है, जिससे कि आपको ऑर्डर आने की संभावनाएं ज़्यादा हो जाएंगी। और इसी तरीके से आपको लंच का भी करना है। जिस रेस्टोरेंट में लंच का सिस्टम अच्छा है तो आपको वहां पर जाकर के आईडी लॉगिन करनी। सेम सिचुएशन आपको डिनर वाले में भी अप्लाई करना है। ये चीज़ किसी से शेयर मत करना, ज़्यादातर राइडर ऐसा गलती कर देते हैं, जहां पे सभी लोग खड़े होते हैं वहीं पर जाकर के वो भी खड़े हो जाते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, टाइम को देख करके ही आपको चलना है। वीडियो लंबा ना हो जाए, मैं जल्दी जल्दी कंप्लीट करने का ट्राई करता हूं। एक बोनस टिप आपको मैं और दे देना चाहता हूं। हर एक आईडी पर आपको एक हॉट स्पॉट एरिया दिखता है। आपको हॉट स्पॉट एरिया नहीं पता है, मैं आपको बता दूं, हॉट स्पॉट एरिया वो होता है जहां पर दिखाया जाता है कि कंपनी आपको दर्शाती है आपके मैप पर कि यह हॉट स्पॉट एरिया है, यहाँ पर ऑर्डर आने की संभावनाएं ज़्यादा है। तो राइडर क्या करते हैं कि वहीं पर जाकर के खड़े हो जाते हैं। लेकिन आपको ये गलती नहीं करनी है। मान लो कि कोई एक ऐसा हॉट स्पॉट एरिया है जो कि सभी लोगों की आईडी पर शो हो रहा है कि यहाँ पर ऑर्डर आने की संभावना ज़्यादा है, तो भैया ज़्यादातर राइडर तो जाकर के वहीं पर खड़े हो जाएंगे, तो आप वहाँ ऑर्डर आने की संभावना कम हो, हो जाएंगी। तो आपको हमेशा हॉट स्पॉट एरिया से हट करके ही खड़े होना है, हॉट स्पॉट एरिया में जाना ही नहीं है आपको, क्योंकि सारे राइडर तो हॉट स्पॉट एरिया में चले गए हैं। देखिए दोस्तों एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। देखिए आपको करना क्या है कि आपको एक जगह खड़े होकर के दो जगह खड़े होना है। मतलब आप खड़े एक जगह हो लेकिन आप समझ लो कि दो जगह खड़े हो। अब ये थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन लग रहा होगा।
देखो ये ये सिचुएशन वो लोग ज़्यादा ट्राई करते हैं जो लोग जो है कि थोड़ा सा फ्रॉड करते हैं, मतलब फेक जीपीएस वगैरह मैं यहाँ पर बोलना नहीं चाहूँगा, ये सारी चीज़ें फ्रॉड जीपीएस वगैरह ट्राई करते हैं। तो वो लोग करते क्या है, मान लो वो किसी लोकेशन पे खड़े होते हैं, ठीक है, मान लो किसी लोकेशन पे खड़े हैं तो वो क्या करेंगे कि फेक जीपीएस लगा करके अपनी आईडी को कहीं और भी थोड़ा थोड़ा देर के लिए घुमाते रहते हैं। ऐसा वो लोग करते हैं, आपको पता नहीं होगा। इससे क्या होता है कि वो दो लोकेशन पर खड़े होते हैं, एक तो जहां वो खड़े वहां खड़े, एक दूसरी जगह पे खड़े होते हैं। इस तरीके से उनके ऑर्डर आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। तो आप तो भैया जीपीएस वगैरह यूज करते नहीं, तो आपको मैं बताता हूँ आपको करना क्या है। आपको सबसे पहले करना क्या है कि कुछ दो चार रेस्टोरेंट से आपको अच्छा खासा व्यवहार बना लेना, व्यवहार मतलब दोस्ती वगैरह, थोड़ा सा हेल मेल करके किसी स्टाफ से वहाँ आप, आपको अच्छी खासी दोस्ती बना लेनी। तो आपको करना क्या है, देखो आप मान लो कि किसी एक जगह पर खड़े हुए वहाँ पर आपने आईडी को लॉगिन किया हुआ है। अब आपका वो जो जिस रेस्टोरेंट से आपने दोस्ती बनाई हुई वो करेगा क्या, मान लो कि उसके पास ज़्यादा ऑर्डर आ गए, पेंडिंग में हो गए, ठीक है, वो बंदा करेगा क्या कि आपको कॉल कर देगा कि भाई साहब ऐसा है कि आप जो है कि हमारे रेस्टोरेंट के पास में आ जाओ, हमारे पास में ऑर्डर पेंडिंग हो गया। इस तरीके से आप जो है कि फटाक से वहाँ से आईडी को उठाओगे और यहाँ पर आ जाओगे इस रेस्टोरेंट के सामने, तो यहाँ से आप ऑर्डर फटाक से उठा लोगे। इस तरीके से आप एक लोकेशन पे खड़े होकर के दो लोकेशन पे खड़े हो गए। एक तो वहां पर आप खड़े थे और रेस्टोरेंट वाले से आपने व्यवहार बनाया हुआ तो उसने आपको कॉल कर दिया कि भैया यहाँ पर आ जाओ, तो आप वहां पर पहुंच गए, तो हो गया। आप जीपीएस यूज कर रहे हो नहीं कर रहे हो, तो इस तरीके से आप जो कि कर सकते हो। बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है यार, पंखा चलाऊंगा तो बहुत ज़्यादा नॉइस आएगा, इसलिए थोड़ा वीडियो को शेयर कर दिया करो यार, मेहनत ज़्यादा ही थोड़ा सा लगती है। तो दोस्त आई थिंक आप बात को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अभी भी आपकी बुद्धि में नहीं घुसा है तो वीडियो को पीछे करके फिर से देख लो। बात करते हैं सेटिंग की। सेटिंग क्या है, तो देखिए मैं आपको सीरियसली बता दूं, सेटिंग वोटिंग कुछ होता नहीं है। ऐसा कोई जादू या फिर सेटिंग नहीं होता कि आप अपने फ़ोन में आईडी में सेटिंग कर लोगे तो आपको ऑर्डर आने लग जाएगा। ऐसा कोई सेटिंग आज तक बना ही नहीं है। रही बात सेटिंग की, तो मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ। देखो अपने एप्लीकेशन का, zomato डिलीवरी एप्लीकेशन का टाइम टाइम पर आप डेटा क्लियर करते रहो, क्योंकि एप्लीकेशन पर ज़्यादा लोड हो जाने के कारण वो हैंग करने लग जाती है। इस वजह से आप डेटा क्लियर करोगे तो आपके एप्लीकेशन पर ऑर्डर आने की संभावना हो जाएंगे। और जो वो दो सेटिंग यानी दो बातें थी वो यही थी गाइस, जो दो टिप मैंने आपको स्टार्टिंग बताई, एक बोनस टिप दे दी। अब चलिए वीडियो आई थिंक सो ज़्यादा लंबा ना हुआ हो यार, वरना अपलोड करने में मेरा जो है कि प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। वीडियो को शेयर कर देना। हम मिलेंगे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।